dear friends dear students हम बात करते हैं participants की या intermediaries की जो many intermediaries काम करते हैं new issue के बहुँ new issue मतब primary market में जब कोई company पहली बार अपने share वग़र इस्यू करती है IPO लाती है तो IPO जब लाती है तो उसे अपने से investor सावेज करना या issue को complete करना थोड़ा मुश्किल होता है और नहीं इसके लिए सेवी अलाव करता है तो सेवी के जो रूल्स हैं इनके मताबिक इन्हें इस तरह के कुछ मेंड पार्टिसेबेंट्स को एपॉइंट करना ही पड़ेगा यह फैसलिटेटर्स है जो फैसलिटेट करेंगे जो आपका issuer है issuing form है और जो इन्वेस्टर्स हैं उनके बीच यह कुछ पार्टिसेबेंट्स हैं जो काम करेंगे अपना कुछ specialized टास्क है इनके functions हैं जो यह perform करते हैं एक Commission के एबज में एक चार्ज के एबज में एन एक चार्ज जो है इसके लिए चाहिए जैसे Merchant Banker सब्सक्राइब Merchant Banker या Lead Manager के दो या Manager to the issue Manager to an issue ये इश्यू को पूरी तरह से manage करेगा एक manager के तर पे सारी जो है managing activities को ये संभानेगा कि कब आपका इश्यू आना चाहिए, क्या प्राइस आप इश्यू का रखें, कौन आपका एड़डाइजिंग एजन्सी हो या कौन आपका बागी बेंकर हो, रेश्टार हो, इस तरह की सारे मेनिजमेंट को आपका लीड मेनिजर देखेगा, है न, टाइमिंग वगेरा, आप अगर आपका इश्यू जो आप कर रहे हैं, जितने शेयर आप इश्यू करना चाहते हैं, उनके बदले में अगर उतनी अप्लिकेशन्स आपको नहीं मिली, तो अनसब्सक्राइब जो पोर्शन है, उसको ये सब्सक्राइब करेगा, ठीक है, आपके इश्यू को रेजिस्टराइब इश्यू का मतलब है कि जतने भी कहें के बुक कीपिंग, रेकॉर्ड कीपिंग का काम है, मैंली, रेकॉर्ड कीपिंग का काम है इश्यू को लेकिए, इश्यू को लेकिए, और बुक कीपिंग और रेकॉर्ड कीपिंग एक्टिपिलीज विल बी इस्टरर्ड वैं रेजटार्ट तूद पेहता ना रखएका एक्षा का सीघऊ के इसकीॆ अब जो आपके investors हैं वो कहां से applications लगाएं वो brokers के जरीए और आपके bankers के जरीए आप किसी भी bank को एक बड़े bank को जिसकी जादत जगर या गहें के छोटे-छोटे towns तक भी जिनकी branches हो ऐसे banker को एक firm जो है एक issuing firm जो है banker to the issue appoint करती है ताकि दूर दराज के इलाखे से भी applications उसे मिल सके बैंकर क्या करता है कि उनसे application के साथ में जो भी check वगरा है funds का collection ये banker करेगा ठीक है इसके बाद ब्रॉकर्स या गहें के advertising agencies भी अपना एक role play करती है आपके issue की marketing का सारी जम्यदारी ये ब्रॉकर्स आप कई सारे पार्शेपैंट्स है जो कि एक issue में new issue market में अपना एक role play करते हैं और issuing firm को facilitate करते हैं investors को facilitate करते हैं ठीक है तो ये new issue market में आपका merchant banker हो गया जो सारा management देखेगा कौन underwriter रहे कौन register रहे कौन banker रहे कौन broker marketing agency रहे ठीक है अंडर राइटर एक तरह से ensure कर देता है ensure कर देता है आपको कि आपके जो issuers को fail नहीं होने देगा register सारा जो record keeping का काम है issue को लेगे उसमाल लेगा banker applications plus funds का collection checks का collection banker देखेगा brokers या advertising agencies will market your issue will make the investors aware about the issue ठीक है तो यह आपके main participants हैं जो new issue market में या कहें के primary market में अपना एक special role play करते हैं